इस वीडियो सीरीज में हम इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में सीख रहे हैं। अब तक हमने एक टॉय कार बनाई और उसे स्विचेस से कंट्रोल किया। पिछले वीडियो में हमने समझा कि कैसे सेंसर और कंप्यूटर को जोड़कर हम इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस को इंटेलिजेंट बना सकते हैं। इस वीडियो में हम एक सरल स्मार्ट कार बनाना सीखते हैं। इस टॉय कार में एक पॉकेट साइज कंप्यूटर लगा है, जिसका नाम है micro:bit. इस प्रोजेक्ट में हम micro:bit में लगे लाइट सेंसर का उपयोग करेंगे। जब लाइट सेंसर पर पड़ती है तो कार आगे चलती है। अगर सेंसर पर लाइट नहीं पड़ती तो कार रुक जाती है। इस तरह ये एक light-following car बन जाती है। इस कार को बनाने के लिए आपको ये कंपोनेंट्स चाहिए। एक micro:bit कार चेसी जिसमें पहियों के साथ दो गियर वाली डीसी मोटर लगी हो, एक बैटरी पैक, चार 1.5 वोल्ट बैटरी और एक मोटर ड्राइवर बोर्ड। ये micro:bit वर्जन दो है। micro:bit पॉकेट साइज्ड कंप्यूटर है और इससे आप कई मज़ेदार विज्ञान, टेक्नोलॉजी और इंजीनियरिंग के प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं। micro:bit की ब्रेन है ये प्रोसेसर चिप। micro:bit बोर्ड में कुछ सेंसर भी हैं, जैसे एक्सेलेरोमीटर, कंपास, टेम्परेचर सेंसर और एक एंटीना जो कि ब्लूटूथ और वायरलेस कम्युनिकेशन में इस्तेमाल होता है। इस प्रोजेक्ट के लिए हम micro:bit के सामने लगी 25 एलईडी का इस्तेमाल करेंगे। ये एलईडी लाइट सेंसर का काम भी करती है। हमें एक मोटर ड्राइवर बोर्ड की आवश्यकता भी होगी क्योंकि micro:bit जो करंट आउटपुट करता है वो दो डीसी मोटर को चलाने के लिए पर्याप्त नहीं है। एक मोटर ड्राइवर बोर्ड वोल्टेज को नियंत्रित करता है और इसके इस्तेमाल से आप दो डीसी मोटर, एक micro:bit और कुछ सेंसर को चला सकते हैं। बाजार में कई तरह के मोटर ड्राइवर बोर्ड उपलब्ध हैं। हम किट्रोनिक कंपनी द्वारा बनाए गए मोटर ड्राइवर बोर्ड का उपयोग करेंगे। आप कोई भी मोटर ड्राइवर बोर्ड इस्तेमाल कर सकते हो। एक सस्ता बोर्ड है L two nine eight N. ये बोर्ड कैसे काम करता है ये समझने के लिए आप हमारा एक और वीडियो देख सकते हो। मोटर ड्राइवर बोर्ड को चेसी पर फिक्स करें। यहाँ हमने रबर बैंड का इस्तेमाल किया है। आप दो तरफा टेप या ब्लू टैक का उपयोग भी कर सकते हो। बैटरी के पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनलों को मोटर ड्राइवर से कनेक्ट करें। दोनों मोटर्स के तारों को यहाँ कनेक्ट करें।
Micro bit को मोटर ड्राइवर पर दिए गए स्लॉट में फिट करें। हमारी कार की असेंबली पूरी हो गई है। अब हम कंप्यूटर कोड लिखेंगे। कोडिंग के लिए क्रोम या माइक्रोसॉफ्ट एज ब्राउज़र इस्तेमाल करें। www.makecode.microbit.org website पर जाएँ। नया प्रोजेक्ट शुरू करें। अपने प्रोजेक्ट को एक नाम दें, जैसे light following bot. Create button पर क्लिक करें। ये मेक कोड का इंटरफेस है। मेक कोड स्क्रैच के समान एक drag and drop programming platform है। प्रोग्रामिंग ब्लॉक को डिलीट करने के लिए अपने माउस का बायां बटन दबाए रखें और ब्लॉक को बाहर ड्रैग कर दें। सबसे पहले हम पता करते हैं कि इस कमरे में micro bit पर कितनी लाइट पड़ रही है। इसके लिए बेसिक से शो नंबर ब्लॉक बाहर ड्रैग करके फॉर एवर ब्लॉक में फिट करें। इनपुट से लाइट लेवल ब्लॉक को ड्रैग करें। इसे शो नंबर ब्लॉक के अंदर फिट करें। आप देख सकते हैं कि सिम्युलेटर में लाइट लेवल बदलने से micro bit पर रीडिंग बदल जाती है। इस प्रोग्राम को micro bit में ट्रांसफ़र करने के लिए micro bit को यूएसबी केबल से अपने पीसी या लैपटॉप से कनेक्ट करें। Micro bit अब एक एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव की तरह दिखेगा। मेक कोड से आप या तो हेक्स फ़ाइल डाउनलोड कर सकते हैं और इसे micro bit में ट्रांसफ़र कर सकते हैं, जैसे आप किसी भी फ़ाइल को हार्ड ड्राइव पर कॉपी करते हैं। या आप क्रोम या माइक्रोसॉफ्ट एज वेब ब्राउज़र में नीचे ये तीन डॉट्स पर क्लिक करके ऑन स्क्रीन निर्देशों को फॉलो कर सकते हैं। Micro bit अब ब्राउज़र से कनेक्टेड होगा और डाउनलोड बटन पर क्लिक करने से प्रोग्राम सीधे micro bit में ट्रांसफ़र हो जाएगा। Micro bit लगभग 160 लाइट लेवल दिखा रहा है। जब हम सेंसर पर टॉर्च की रोशनी डालते हैं तो रीडिंग लगभग 240 हो जाती है। इन दोनों रीडिंग को नोट कर लें। मेक कोड वेबसाइट पर वापस जाएँ। हमें अपने मोटर ड्राइवर बोर्ड के लिए प्रोग्रामिंग ब्लॉक ऐड करने हैं। ऊपर दाईं ओर गियर आइकन पर क्लिक करें। ड्रॉप डाउन मेनू से एक्सटेंशन पर क्लिक करें। आप अपने micro bit में विभिन्न प्रकार की हार्डवेयर जोड़ सकते हैं और उनकी प्रोग्रामिंग करने के लिए ब्लॉक्स यहाँ एक्सटेंशंस में मिलते हैं। हम मोटर ड्राइवर सर्च करेंगे। काफ़ी सारे मोटर ड्राइवर एक्सटेंशन उपलब्ध हैं। हम Kitronik motor driver board add करेंगे। एक्सटेंशन ऐड हो गया है। जब हम इस पर क्लिक करते हैं तो हमें दो नए प्रोग्रामिंग ब्लॉक मिलते हैं। पहला मोटरों को बंद करने के लिए और दूसरा मोटरों को चलाने के लिए। लॉजिक पर जाएँ और if then else programming block को बाहर ड्रैग करें। लॉजिक से कंपैरिजन ब्लॉक को ड्रैग करें।
इनपुट से लाइट लेवल ब्लॉक को ड्रैग करें। इसे इफ़ ब्लॉक में लगाएँ। आपको ध्यान होगा, कमरे में लाइट लेवल 160 था और टॉर्च लाइट में 240। हमारी कार टॉर्च लाइट में ही चले, रूम लाइट में नहीं। इसके लिए हम micro bit को इंस्ट्रक्शन दे सकते हैं कि अगर लाइट लेवल 200 से अधिक हो तभी कार फॉरवर्ड जाए। ये करने के लिए इनइक्वालिटी साइन को ग्रेटर देन में बदलें और वैल्यू को 200 कर दें। मोटर ड्राइवर से मोटर डायरेक्शन का ब्लॉक बाहर ड्रैग करें। इस प्रोग्रामिंग ब्लॉक से आप मोटरों की दिशा और गति बदल सकते हैं। हम डायरेक्शन को फॉरवर्ड रखेंगे। स्पीड बदलने के लिए आप या तो स्लाइडर इस्तेमाल कर सकते हैं या 0 और 100 के बीच कोई नंबर टाइप कर सकते हैं। यहाँ हम स्पीड 50% रख रहे हैं ताकि कार का वीडियो बनाते वक्त कार बहुत तेज न जाए। इस ब्लॉक पर राइट क्लिक करें और कमांड को डुप्लीकेट करें। ड्रॉप डाउन से मोटर 2 सिलेक्ट करें। स्पीड 50% रहने दें। जब लाइट लेवल 200 से अधिक होगा तो ये कमांड्स एग्जीक्यूट हो जाएँगी। नेक्स्ट, हमें micro bit को बताना है कि अगर लाइट लेवल 200 से कम हो तो क्या हो। ऐसे में हम चाहते हैं कि कार रुक जाए। मोटर ड्राइवर प्रोग्रामिंग ब्लॉक से टर्न ऑफ मोटर कमांड को ड्रैग करें। इसे एल्स ब्लॉक में फिट करें। इसे डुप्लीकेट करें और डुप्लीकेट कमांड को भी एल्स ब्लॉक के अंदर रखें। ड्रॉप डाउन से इसे मोटर 2 में बदल दें। हमारा कोड तैयार है। इसे micro bit में ट्रांसफर करें। बैटरी पैक ऑन होते ही मोटर के पहिए घूमना शुरू कर देते हैं। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि कमरे में लाइट का लेवल बदल गया है और 200 से अधिक हो गया है। जब हम अपना हाथ लाइट सेंसर के सामने लाते हैं तो सेंसर पर लाइट बहुत कम हो जाती है और एल्स कंडीशन एग्जीक्यूट हो जाती है, जो मोटर्स को रोकने की कमांड है। जब लाइट लेवल 200 से ज्यादा होता है तो इफ कंडीशन एग्जीक्यूट हो जाती है और दोनों मोटर्स 50% स्पीड से फॉरवर्ड घूमने लगती हैं। कार को फ्लोर पर टेस्ट करते हैं जहां लाइट लेवल 200 से कम है। हमारी light-following car सही काम कर रही है। अगर आप micro bit में और मस्त प्रोजेक्ट्स बनाना चाहते हैं तो Kalateet Kaushal यूट्यूब चैनल में 40 से अधिक ट्यूटोरियल्स उपलब्ध हैं, जैसे radio controlled car, artificial intelligence car और कई साइंस और रोबोटिक्स के प्रोजेक्ट्स। अगर आपके पास micro bit नहीं है तो आप टिंकरकैड का micro bit सिम्युलेटर इस्तेमाल करके सीख सकते हैं। I hope आपको ये Bachchon ke Liye Electronics वीडियो सीरीज पसंद आई। Happy tinkering!